अब हम लोग पढ़ेंगे गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब बनाने के नियम। इससे पहले की क्लास में मैंने पढ़ा था गोलीय दर्पण के निर्देशांक ज्यामिति की चिन्ह परिपाटी, लेकिन अब पढ़ेंगे गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब बनाने के नियम। हम ना अवतल दर्पण में छह प्रतिबिंब बनाते हैं, जिसमें पांच वास्तविक और एक आभासी। उत्तल दर्पण में एक ही तरीके से बनेगा, वो भी आभासी। तो हम लोग पढ़ लेते हैं यहाँ पे, जरा पहले सीख लेते हैं। क्या कर लेते हैं? सीख लेते हैं,
इसकी कॉपी है।
सीख लेते हैं ना कि ये प्रतिबिंब बनता कैसे है, किरणों को कहां से डालें, वो कहां पर जाएगी। ध्यान से देखना, पांच मिनट थोड़ा यहां पे हम समझ लेते हैं कि कैसे क्या करते हैं, छोटा छोटा, उसके बाद नियम विधिवत चलते। देखो ये है अपना अवतल, ध्यान दीजिए हम छोटा छोटा बना रहे हैं। ये है उत्तल, ये है अवतल, ये है उत्तल, ये है अवतल, ये है उत्तल। एक ढांचा मैंने ऐसे पहले बना लिया। देखो इसमें यहां पर ध्रुव होता है, सब बच्चे जानते हो। इसमें भी यहां ध्रुव होता है, सब बच्चे जानते हो, ठीक है। यहां पर होता है वक्रता केंद्र अवतल दर्पण में, यहां पर होता है मुख्य फोकस। इसमें होता है यहां पे वक्रता केंद्र, यहां पर होता है मुख्य फोकस। ध्यान देना, ये अवतल दर्पण है, यहां पर वक्रता केंद्र होगा और यहां पर मुख्य फोकस, यहां पे होगा ध्रुव। ध्यान देना बच्चों, यहां पर होगा वक्रता केंद्र, यहां ध्रुव, यहां मुख्य फोकस। वक्रता केंद्र, मुख्य फोकस, ध्रुव, वक्रता केंद्र, ध्रुव, मुख्य फोकस। चलो बन गया। देखो पहला क्या है ना नियम, ये मुख्य अक्ष देख रहे हो ना, ध्यान समझना, ये मुख्य अक्ष है और ऐसे ही जैसे ये मुख्य अक्ष ऐसे बना है, ऐसे ही अगर मुख्य अक्ष के समांतर ऐसे किरण डाल दो, टार्च मारो यहीं से, क्या मारोगे? टार्च। तो किरण ऐसे सीधे जाएगी और यहां से टकराएगी ना, तो फिर कहां जाएगी? फोकस से।
जब ना आए तो ना बोला करो, फोकस दूरी से जाएगा, बेवकूफ कहीं के। फोकस दूरी हिया से लेके हिया तक मारेगा प्रकाश। दिमाग में सेटअप कर लो, बिना मतलब के ना बोला करो। मुख्य अक्ष के समांतर अगर किरण डाले, देखो ये मुख्य अक्ष है, अगर इसी के समांतर किरण डाल दिए अवतल दर्पण में, तो यहां पर टकराएगी, श्योरली फोकस से होकर जाएगी, निश्चित है। कहां जाएगी? निश्चित है। जैसे तुम सड़क पर चलते हो तो बाईं ओर से चलते हो, साइकिल पर बैठते हो तो बाईं ओर से बैठते हो कि, कि दाईं ओर से? हमेशा ना बाईं ओर से बैठते हो। स्थिति कभी कभी खराब हो जाती है तो दाईं ओर से बैठ लेते हो, लेकिन सौ प्रतिशत में निन्यानवे परसेंट आप बाईं ओर से ही बैठते हो। वही रूल ये भी कहता है कि जब आप मुख्य अक्ष के समांतर किरण डालना, चाहे अवतल दर्पण में डाल दो चाहे उत्तल में, ये अवतल है ये उत्तल है, तो इसमें वास्तविक रूप से जाएगी और इसमें जाती हुई ये डॉट डॉट रेखा से जाएगी। याद रखना, उत्तल दर्पण में आभासी प्रतिबिंब बनता है, इसलिए दर्पण के दाईं ओर किधर जो किरण खींचेंगे वो डॉट डॉट रेखा से दिखाएंगे। किस रेखा से? दर्पण के बाईं ओर पूरी रेखा है। देखो ये किरण ऐसे जा रही है, यहां पे टकरा रही है तो फोकस से जाती हुई, इसीलिए इधर जब भी दर्पण के दाईं ओर, याद रखो, जब भी दर्पण के दाईं ओर कोई भी किरण खींचना डॉट डॉट रेखा से खींचना, अब बाईं ओर खींचना तो पूरी रेखा। बात समझ में आई? तो इसका नियम आपने क्या पढ़ा कि जब किरण मुख्य अक्ष, ये मुख्य अक्ष है, ये मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष के समांतर इधर और टार्च मारा, किरण यहां गई टकराई, और कहां से गई? फोकस से। ये अवतल दर्पण में गई ना, और उत्तल दर्पण में फोकस से देखो जाती हुई प्रतीत होती है, यहां पे जाती हुई प्रतीत हो रही, यहां पे पूरा हो गया। बात समझ में आई? अच्छा, ऊपर से अगर डाल दिया मुख्य अक्ष के समांतर तो फोकस से गई, अगर नीचे से डाल दिया फोकस, ध्यान देना, अगर नीचे से भी डाल दोगे ना तब भी कहां से जाएगी? फोकस ही से जाएगी।
तो याद रखना, पहला नियम ये है कि मुख्य अक्ष के समांतर अगर किरण डालोगे तो यहाँ पे टकराएगी तो परावर्तन की घटना होगी। परावर्तन के पश्चात किरण कहाँ से जाएगी? फोकस से। अच्छा, इसमें भी किरणें देखो बच्चे, इसमें भी मुख्य अक्ष के समांतर किरण डाला तो यहाँ से भी जाती हुई। अच्छा ये बताओ बच्चे, ये अवतल दर्पण है, मुख्य अक्ष के समांतर किरण डाला ऊपर से भी नीचे से, तो ये किरणों को क्या कर रहा है? एक बिंदु पर इकट्ठा कर रहा है। क्या कर रहा है? इसीलिए इसे अभिसारी कहते हैं, अभिसारी दर्पण। कौन सा दर्पण लिखाए हैं? अभिसारी दर्पण, अपसारी दर्पण। अपसारी क्या है? वह किरण पुंज जो परावर्तन के पश्चात फैल जाता है। देखो ये किरणें क्या कर रहा है? फैला रहा है ना। उत्तल दर्पण किरणों को फैलाता है, इसलिए ये जो है अपसारी दर्पण होता है। कौन सा दर्पण? ये कौन सा दर्पण है? उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण है बच्चे? अपसारी दर्पण। और अवतल किरणों को एक बिंदु पर एकत्रित करता है, इसलिए अवतल दर्पण अभिसारी दर्पण होता है। कौन सा दर्पण? अभिसारी। बात समझ में आया? कौन सा? मैंने लिखाया है, चित्र भी बनवाया है अपसारी अभिसारी में। जो बच्चे नहीं देखे हैं जाके वीडियो में देख लें, subject study चैनल पे जाके देख ले अपसारी अभिसारी क्या है, वहां पे अच्छे से समझा गया। चलिए आगे देखिए। तो आपने एक चीज सीख लिया, मुख्य अक्ष के समांतर किरण डालेंगे तो कहां से होकर जाएगी? फोकस से। फोकस से जाएगी अवतल दर्पण में जा वास्तविक रूप से, और इसमें आभासी रूप से जाती हुई। क्यों? क्योंकि ये वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, ये आभासी बनाएगा। तो फिर समझो, मुख्य अक्ष के समांतर डालोगे कहां जाएगी? फोकस से। अब फोकस पे डाल दोगे तब मुख्य अक्ष के समांतर, ध्यान देना, मुख्य अक्ष के समांतर ऐसे डाले तो कहां से गई? अब फोकस वहीं पे डाल देंगे तब मुख्य अक्ष के समांतर। चलो अब अगला देखते हैं।
दर्पण के केंद्र
काहे परेशान हो? रिलैक्स, कूल डाउन। अब हुआ तक पहुंचे नहीं है, उठ गए, अभी आने दो, ध्यान देना। मुख्य अक्ष के समांतर डालेंगे तो कहां जाएगी? फोकस से। क्लियर है ना? चाहे अवतल दर्पण हो चाहे उत्तल। अगला देखो, अब हम क्या करेंगे, फोकस पर डालेंगे किरण। कहां डाल रहे हैं? इसमें भी फोकस पर डालो। यहां पे देखो, यहां आएगी ना, यहां पे डॉट डॉट हो जाएगी। क्या हो जाएगी? तो देखो, ये देखो, फोकस पर डालेंगे तो मुख्य अक्ष के समांतर, और नीचे से अगर फोकस पर डाल दोगे तब भी ऊपर से क्या हो जाएगी? मुख्य अक्ष के समांतर। ये किरण आ रही है, इधर से जा रही है, ये किरण जा रही है, इधर से आ रही है। फिर समझो, मुख्य अक्ष के समांतर डालोगे कहाँ जाएगी? फोकस से। अब फोकस पर डालोगे तो मुख्य अक्ष के, याद रहेगा। देखो ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। ठीक, अब आगे देखो, अब केंद्र पर डाल दो भैया, कहां पर? अब वक्रता केंद्र पर अगर डाल दोगे ना तो टकराएगा और कहेगा कि हम अपना रास्ता नहीं बदलेंगे, क्योंकि रास्ता बदलेंगे तो भटक जाएंगे, और जो भटका हुआ कभी वापस नहीं आता। इसलिए वक्रता केंद्र, जैसे आप लोग जिस रास्ते से आते हैं उसी रास्ते पर जाते हैं, वैसे ही ये वक्रता केंद्र पर आएगा और टकराएगा, फिर उसी रास्ते पर वापस चला जाएगा। चाहे अवतल दर्पण ले लो, चाहे, ध्यान देना बच्चे, वक्रता केंद्र पर आपतित कराओगे तो जाएगा, टकराएगा, फिर उसी मार्ग पर वापस लौट जाएगा। इसमें वास्तविक रूप से होगा, इसमें आभासी। तो पहला नियम आपने क्या सीखा कि मुख्य अक्ष के समांतर डालोगे तो कहाँ जाएगी? फोकस से। फोकस पर डालोगे तो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। वक्रता केंद्र पर डालोगे तो उसी मार्ग में वापस। याद रहेगा? एक ठे और है, किताब में तीन ही नियम है, हम चार बता रहे हैं। देखो कई नियम बताएंगे, इहू नियम का प्रयोग हम ही करेंगे, घबराना मत बेटा। देखो, जब आप समतल दर्पण पढ़े थे, ये किरण आ रही है ना, यहां पर पड़ेगी तो इसका नाम होगा आपतन बिंदु, और फिर ये टकराएगी पृष्ठ के लंबवत क्या होता है? अभिलंब। यहां पे टकराएगी और सीधे निकल जाएगी, ठीक। तो ये आई जितना कोण बनाएगा आर उतना ही कोण बनाएगा। ऐसे ही अगर आपतन बिंदु पर किरण डाल दो तो ई के कर काम करता है अभिलंब का। ये मुख्य अक्ष किसका काम करेगा? अभिलंब का। तो ये आपतित किरण है और यहां पर पड़ेगी तो जितना ये कोण बनेगा उतना ही परावर्तित किरण बनाएगा परावर्तन कोण। ये आपतित किरण अगर आपतन बिंदु पर मुख्य अक्ष से 45 बना रही है तो ये जो निकल रही है ये भी कितना बनाएगी? 45 ही बनाएगी, है ना। कितना बनाएगी अंजलि? इधर देखती रहा करो, देखती होती तो ना बोलते हम। ये किरण आ रही है, यहां पे पड़ेगी और ये मुख्य अक्ष से अगर यहाँ पे आई है तो ये जो ये किरण आएगी ये भी मुख्य अक्ष से कितना होगी? आई ही। मतलब दोनों कोण आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं। क्या होते हैं? बराबर। इसलिए अगर ये 45 है तो ये भी, इसका प्रयोग हम आगे करेंगे ना। तो ये तो आप इसी नियम से मिला कि नहीं मिला, तो याद रखना। अब हम विधिवत ढंग से इसको साफ करके फिर आगे लिखवाते हैं। देखिए, मैंने प्रतिबिंब बनाने के तीनों नियम समझा दिए हैं। अब डिफिनीशन कैसे डिफाइन करना है जरा ध्यान देना। ये पहले नियम में है, देखो ये दूसरे नियम में है दो फिगर, और ये तीसरे नियम में दो फिगर। एक नियम में कितने फिगर बनेगा? दो। एक है अवतल दर्पण के लिए, एक उत्तल। दूसरे में भी एक अवतल एक उत्तल, तीसरे में भी एक अवतल एक उत्तल। ध्यान देना जो पहला नियम बताए थे, देखिए बच्चे सभी लोग, जब प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर, इस पर भी मैंने मुख्य अक्ष के समांतर डाल दिया, इस पर भी, दोनों के साथ सेम बिहेवियर किया है, सेम व्यवहार किया है, किसी को मैंने प्रताड़ित नहीं किया। जो इसको दिया वही इसको दिया। इसके भी ऊपर मुख्य अक्ष के समांतर किरण डाला, इसके भी ऊपर मुख्य अक्ष के समांतर किरण डाला। इसमें परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाती है और इसमें परावर्तन के पश्चात फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी। ध्यान देना, ये, ये डॉट डॉट लाइन है ना, तो फोकस से जाती हुई कहां हो प्रतीत होगी। ये देखो जाने का रास्ता है, ये टकरा कर वापस आने का, ये जाने का है, ये तीर का चिन्ह लगा है ना, इससे याद रहेगा कि कौन सी किरण किधर जा रही, किधर से आ रही है, ऐसे जा रही है, ऐसे आ रही है, ऐसे जा रही है, ऐसे आ रही है। पहला नियम देखो, जब प्रकाश की किरण अवतल, जब प्रकाश किरण दर्पणों पर आपतित होती है या गोलीय दर्पणों पर आपतित होती है, किस पर? गोली मतलब अवतल उत्तल, समतल पे नहीं, केवल गोलीय दर्पण का नाम ले रहे हैं। गोलीय दर्पण में कितने दर्पण आते हैं? दो, एक अवतल और एक। तो जब प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर गोलीय दर्पणों पर आपतित होती है तो परावर्तन के, तो देखो गोलीय दर्पणों पर आपतित होती है तो परावर्तन, यहां से परावर्तन घटना घटेगी, तो परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाती है अवतल दर्पण में, अवतल दर्पण में, तथा फोकस से जाती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। कहां जाती हुई प्रतीत होती है? उत्तल दर्पण में। एक बार फिर से याद कर लीजिए तुरंत, जब एग्जाम में आएगा नहीं, लेकिन ये नियम बता रहा है कि कैसे आगे हमें काम करना है। साइकिल चलाने से पहले, फोर व्हीलर चलाने से पहले, टू व्हीलर चलाने से पहले, रेलवे गाड़ी चलाने से पहले
ब्रेक मारना सीखो।
सीखते हो, नौकरी पाने से पहले ट्रेनिंग देते हो, खाना खाने से पहले माताजी आपकी सिखाती हैं कि ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे। वैसे ही हम लोग को प्रतिबिंब बनाना सीखना कैसे है उसके लिए पहले नियम सीखना पड़ेगा। प्रतिबिंब बनाने के नियम, खाना बनाने के नियम, गाड़ी चलाने के नियम, रोटी बनाने के नियम, बाल बनाने के नियम, ब्यूटी, ब्यूटिशियन, ब्यूटिशियन होता नहीं सीखता है, सब नियम कानून होते हैं। हर चीज का अपना नियम होता है, पढ़ाने के रूल, रूल रेगुलेशन होते हैं। ऐसे नहीं जो मन में आए वही पढ़ा दो, जो किताब में लिखा है वही पढ़ाना है, जो वैज्ञानिक लोग लिखकर चले गए वही हम लोग को दोहराना है। तो जब प्रकाश किरण गोलीय दर्पणों पर, ध्यान देना, जब प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर गोलीय दर्पणों पर, गोलीय दर्पणों पर आपतित होता है तो परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाता है अवतल दर्पण में, तथा फोकस से जाता हुआ प्रतीत होता है उत्तल दर्पण में। दूसरा नियम, जब प्रकाश किरण फोकस से होकर जाती है, फोकस से होकर जाती है, कहां से होकर जाती है? तो परावर्तन, यहां से परावर्तन घटना घटेगी, तो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है अवतल दर्पण में, तथा आती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। देखो बच्ची, इसमें ना जब बोलेंगे उत्तल वाले में आएंगे तो कहेंगे आती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में, आती हुई प्रतीत होती है उत्तल। जब प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो परावर्तन के पश्चात उसी माध्यम में ये आई और टकरा के वापस चली गई, उसी माध्यम में वापस लौट जाती है अवतल दर्पण में तथा तथा आती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। फिर से एक बार, जब प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर मुख्य अक्ष के समांतर गोलीय दर्पण पर किरण आपतित होती है तो अपवर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाती है अवतल दर्पण में तथा फोकस से आती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। जब प्रकाश किरण फोकस से होकर जाती है गोलीय दर्पणों पर, गोलीय दर्पणों के फोकस से होकर जाती है तो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है अवतल दर्पण में तथा आती हुई प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। जब प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो परावर्तन के पश्चात उसी माध्यम में वापस लौट जाती है अवतल दर्पण में तथा आती प्रतीत होती है उत्तल दर्पण में। लिखो, दोनों फिगर बनाओ।